जा रहा है कि Pakistan के साथ रिश्ते सुधारना बहुत जरूरी हो गया है, जबकि बार बार यह कहा जा रहा था कि trade and terror cannot go together. अब यह बात कहां से सामने आ गई? और यह भी एक बड़ा, जिस तरह से आपने रिपोर्ट देखी कि ट्रेड तो रोक तो Pakistan ने ही लगाई थी, फिर ऐसा प्रेम क्यों उमड़ा है?
निखिल देखिए, ये पंजाब के चुनाव आते आते आप जिस तरह से देख रहे हैं कि Pakistan को लेकर जो नेताओं के जो बयानी बयान है और वो जो एक कह सकते हैं आपकी बयानों का बौछार चल रहा है, वो एक तरह से लग रहा है कि congress पार्टी और आम आदमी पार्टी में एक कंपटीशन चल पड़ा है। अब जब congress के नेताओं ने Pakistan प्रेम को झलकाया तो केजरीवाल कहाँ पीछे रहने वाले थे, और जाहिर सी बात है कि उन्होंने बाघा बॉर्डर ही खोल दिया। केजरीवाल जी को कमर अपना एक क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म की चिंता हो ना हो, लेकिन उनको क्रॉस बॉर्डर ट्रेड की चिंता है, क्योंकि वो कहते हैं कि ये इससे नुकसान हो रहा है। अब मैं थोड़ा सा एक डेटा दूं कि 2018 तक भारत Pakistan का जो ट्रेड रिलेशन है उसमें Pakistan के two billions dollar two billions dollar Pakistan का ट्रेड था जो भारत में आता था। और उस इसी वक्त में अगर आप देखें कि भारत का सिर्फ 500 मिलियन डॉलर जो है वो उसका ट्रेड था। ये साफ साफ समझा जा सकता था कि भारत ने Pakistan को एक मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा दे रखा था। तो जाहिर सी बात है कि Pakistan के कई चीज़ें तो जो थी वो आयात होती थी और भारत के बाज़ारों में मिलती थी, चाहे वो आप ड्राई फ्रूट से ले और कई ऐसी चीज़ें थी जो Pakistan से आती थी, उस पर उनकी ड्यूटी भी कम लगती थी मोस्ट फेवर्ड नेशन के नाम पे। लेकिन अब ये सवाल ये है कि ये मोस्ट फेवर्ड नेशन के साथ साथ ये ट्रेड रिलेशन किसने बंद किया? तो खुद Pakistan ने बंद किया। एब्रोगेशन आर्टिकल 370 का जो कश्मीर में 2019 में आया तो Pakistan ने अपना हाई कमीशन भी हटाया और इसके बाद उसने भारत से सारा ट्रेड रिलेशन बंद कर लिए। अब ये Pakistan की क्या मजबूरी थी, चाहे वो आर्मी के फौज की दबाव में क्या हो या वहाँ के लोगों के परसेप्शन बनाने के लिए क्या हो या कश्मीर में जो उनका अल, जो अलगाववादी तत्व थे उनको ये बताने के लिए हो कि हम उनके साथ हैं। तो आज Pakistan की हालत क्या है, जो PM Modi कहते थे, जो ब, जो देश जो मुल्क कभी आतंकवाद प्रायोजित करता था, आज वो देश आटे के लिए तरस रहा है।
जी।
इस बात को अगर हमारे नेता यहाँ पंजाब के चुनाव में इस बात को रेखांकित नहीं करते हैं तो शायद वो भारत की जो तौहीन तो करते ही हैं, साथ साथ वो विदेशी नीति की भी तौहीन कर रहे हैं। निखिल।
जी जी परविंदर सिंह सेठी जी, बहुत सारे सवाल हैं। दरअसल सवाल यह भी है कि ट्रेड और टेरर क्या एक साथ चलेगा? क्या टेरर को रोकने की जरूरत नहीं है? ट्रेड चालू होना ये पहले बहुत जरूरी है। और दूसरी बात, ये बड़ा सवाल ये है कि जब ट्रेड Pakistan ने ही अपनी ओर से बंद किया था, तो जब आम आदमी पार्टी और congress.